वीज़ेपी मुख्याले में हुए अभिनंदन समारों में नए अध्यक्ष जेपी नड़ा ने क्या कहा अब वो आपको सुन बाते हैं मैं धन्यवाद करता हूँ आधरिनीय प्रधान मंत्री जी का जिन्होंनों मुझे पर विश्वास किया है कि विश्व की सबसे बड़ी पार्टी इस पार्टी के काम को संभालने का और इसको आगे ले चलने का जो नोंने विश्वास व्यक्त किया है उसके लिए मैं तहिद इन्सुल का धन्दवार करता हूँ आधरिनीय प्रधान मंत्री जी ने भी बहुत आशा भी व्यक्ती है तृष्टी भी दी है और धिशा भी दी है जिस और हमको दाना है मैं एक ही बात का उनको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि जो कुछ भी टाकत सामर्स मेरे में होगा दिन रात एक करते मेहनत की प्रकाश्था करते हुए और सहेनत की प्रकाश्था खुद ही नहीं आप सब लोगों के साथ मिल करके करते हुए भार किये जनताफ पार्टी को उतकर्ष की स्थिती में ले चलेंगे इस बात का आपको विश्वास दाना है उसे बड़े सदस्य संक्या सांसदों की हमारी सबसे बड़ी सदस्य संक्या विधायकों की हमारी है लेकिन हम रुकने वाले नहीं हैं, कुछ प्रदेश अभी भी बच गए हैं, वहाँ भी हमारा निशाना पुरा है और आने वाले समय में सारे भारत में भारत किये जन्ता पार्टी के कमल को पहुचाएंगे, ये विश्वास हम आपको देखेंगे। अगर्णिय मोदी जी हमारे प्रभारी हुआ करते थे, जिनके देख रेख में हमने युगाओं के बीच में भी काम किया और पार्टी में हमाचन के भी काम कुए नितिंई जी के साथ, वो मुझे दिली लेके आये थिक मेरे महामंघ्री के रूप पने इनके साथ क्कां PAL किया। राजनाजी के साथ Weकां किया और मुझे फुसी है कि याथ ब्रमभ भात करता हम तो, जिसको शीस ने-त्हीतज्ष कीक्ता प्यार्मे हैं। मिला हो कि उसे अगर कोई जिम्मेवारी किलती है तो मैं यह मैं वहसूस करता हो कि जहां आप जैसे लोग कारे करता मेरे साथ है वहां नेट्रतु भी मेरे साथ है मैं पूरी दाकत के साथ आगे बढ़ूगा इस बाता हो कि अ इस विचार की यात्रा माभारती जो हम सब लोग जुटे हैं उसको यश मिलेगा और हम यशस्वी होंगे और देश में राजनीती में इस विचार को आगे लेकर के देश की स्थिती को परिवर्थित करने में माभारती की सेवा करने में एक अच्छे उपकरण बनेंगे ये वि करने का काम अमिद भाई चाजी ने पार्टी का दंगठर को चोड़ करके तो चलाया है और अब भाई का कहना है कि अभी पार्टी को और अच्छा करना है और आगे बढ़ना है